हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की कहानी एक बुढ़िया और राजा भोज की है। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा भोज और एक पंडित सैर के लिए निकले। लौटते समय वे रास्ता भूल गए। तब दोनों सोचने लगे कि अब रास्ता किससे पूछें। पास में एक बुढ़िया गेहूं के खेत की रखवाली कर रही थी। तो माघ पंडित ने राजा से कहा, बुढ़िया से पूछते हैं। तो राजा ने कहा, ठीक है। वे दोनों बुढ़िया के पास गए और राम राम की। बुढ़िया बोली, भाई आओ आओ राम राम। तब वे बोले, माई ये रास्ता कहाँ जा रहा है? बुढ़िया ने उत्तर दिया, यह रास्ता तो यही रहेगा, जो इसके ऊपर चलते हैं वो जाते हैं। वैसे भाई तुम कौन हो? राजा भोज ने कहा, बहन हम पथिक हैं। बुढ़िया बोली, पथिक तो दो हैं, एक तो सूरज दूसरा चंद्रमा। तुम कौन से पथिक हो? भाई सच सच बताओ, तुम कौन से पथिक हो? तो राजा तो राजा के पंडित ने कहा, बहन हम तो पाहुने हैं। बुढ़िया ने कहा, पाहुने तो दो होते हैं, एक तो धन दूसरा यौवन। तो भाई तुम सच सच बोलो, तुम कौन हो? राजा ने कहा, हम तो राजा हैं। तो बुढ़िया ने कहा, राजा तो दो होते हैं, एक तो इंद्र दूसरा यमराज, तुम कौन से राजा हो? बुढ़िया ने कहा, तो माघ पंडित बोला, बहन हम तो क्षमतावान हैं। तो बुढ़िया ने कहा, क्षमतावान तो दो होते हैं, एक पृथ्वी दूसरी स्त्री, तुम कौन हो? तब राजा भोज ने कहा, हम तो साधु हैं। तब बुढ़िया बोली, साधु तो दो हैं, एक शनि दूसरा संतोष, तुम कौन से साधु हो? बुढ़िया बोली, फिर कुछ सोचकर दोनों एक साथ बोले, बहन हम तो परदेसी हैं। परदेसी? परदेसी तो दो होते हैं, एक जीव दूसरा पेड़ का पात। तो तुम कौन से परदेसी हो? बुढ़िया ने कहा। तब माघ पंडित बोला, हम तो गरीब हैं। तो बुढ़िया बोली, गरीब तो दो होते हैं, एक तो बकरी का बच्चा दूसरा दूसरी लड़की। हम दोनों सोच में पड़ गए। फिर पंडित ने कहा, हम तो चतुर हैं। तब बुढ़िया बोली, चतुर तो दो होते हैं, एक तो अन्न दूसरा पानी। तो तुम कौन हो? सच सच बताओ। तो दोनों परेशान हो गए और बोले, हम कुछ नहीं जानते कि हम कौन हैं, जानकार तो तुम हो। तब बुढ़िया बोली, तुम राजा भोज हो और ये पंडित माघ हैं। तुम उज्जैन जाना चाहते हो तो जाओ, उज्जैन का रास्ता यही है।